टाइप दो मदू में इसे ग्रस्त लोगों का ब्लट शुगर कस्तर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है जिसको नियंतरन करना बहुत मुश्किल होता है इस्तिती में पीड़ित व्यक्ति को अधिक प्यास लगती है बार-बार मुत लगना और लगतार भूख लगना जैसी समस्याएं होती है यह किसी को भी हो सकता है लेकिन इसे बच्चों में अधिक देखा जाता है टाइप दो मदू में में शरीर इंसलिन का सही तरीके से प्रयोग नहीं कर पाता है मदू में रहेत लोगों की तुलना में टाइप माइनस दो मदू में वाले लोगों में रिस्ट्रिक्टिव फेफडे की बीमारी RLD विक्सित होने का जोखिम ज्यादा होता है RLD की पहचान सास फूलने से की जाती है जर्मनी के हेडल बिग अस्पताल विश्व विद्याले के स्टीफन कोफ ने कहा तेजी से सास फूलना RLD वा फेफडों की विसंगतिया टाइप माइनस दो मदू में से जुड़ी है जानवरों पर किये गए पहले का निश्क शो में भी रस्ट्रिक्टिफ फेफडे की बीमारी वा मदू में के बीच संबंथ का पता चला था विश्व विद्यालाई के प्रोफेसर पीटर पी नवरोथ ने कहा हमें संदे है कि फेफडे की बीमारी टाइप माइनस दो मदू में का देर से आने वाला परिनाम है शोद से पता चलता है कि RLD albuminuria के साथ जुड़ा है albuminuria एक ऐसी स्थेती है जिसमें पेशाप का albumin star बढ़ जाता है या फेफडे की बीमारी वा गुर्दे की बीमारी के जुड़े होने का संकित हो सकता है जोकी निफ्रोपेंथी से जुड़ा है निफ्रोपेंथी मदू में गुर्दे से जुड़ी बीमारी है शोद का निशका शोगा प्रकाशन पत्र का respiration में किया गया है इसमें टाइप माइनस दो मदू में वाले 110 मरीजों के आंखडों का विशलेशन किया गया इसमें 39 मरीजों में हाल में टाइप माइनस दो मदू में का पता चला था 68 मरीज ऐसे थे जिन्हें पहले से मदू में था वहर 40 मरीजों को मदू में नहीं था